नमस्कार दोस्तों, जानो टीवी में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करेंगे कलौंजी की। जी हाँ, कलौंजी। कलौंजी के बीजों का सीधा सेवन किया जा सकता है। एक छोटा चम्मच कलौंजी को सेहत में मिश्रित करके इसका सेवन कर सकते हैं। कलौंजी बहुत रोगों में सहायक है। पहला, डायबिटीज़। प्रतिदिन दो ग्राम कलौंजी के सेवन के परिणाम स्वरूप तेज हो रहा ग्लूकोज कम होता है, इंसुलिन घटती है, बीटा सेल की कार्यप्रणाली में वृद्धि होती है तथा ग्लूकोसाइट हीमोग्लोबिन में कमी आती है। मिर्गी। मिर्गी से पीड़ित बच्चों में कलौंजी के सत्व का सेवन दौरे को कम करता है। उक्त रक्तचाप 100 या 200 मिलीग्राम कलौंजी के सत्व के दिन में दो बार सेवन से हाइपरटेंशन के मरीजों में ब्लड प्रेशर कम होता है। दमा। कलौंजी को पानी में उबालकर इसका सत्व पीने से अस्थमा में काफ़ी अच्छा प्रभाव पड़ता है। ब्लड प्रेशर। ब्लड प्रेशर में एक कप गर्म पानी में आधा चम्मच कलौंजी का तेल मिलाकर दिन में दो बार पीने से रक्तचाप सामान्य बना रहता है तथा 28 मिलीलीटर जैतून का तेल और एक चम्मच कलौंजी का तेल मिलाकर पूरे शरीर पर मालिश आधे घंटे तक धूप में रहने से रक्तचाप में लाभ मिलता है। यह प्रक्रिया हर तीसरे दिन एक महीने तक करनी चाहिए, इससे ब्लड प्रेशर कम हो जाता है। गंजापन। जली हुई कलौंजी को हेयर ऑयल में मिलाकर नियमित रूप से सिर पर मालिश करने से गंजापन दूर होकर बाल उगने दोबारा चालू हो जाते हैं। त्वचा के रोग। कलौंजी के चूर्ण को नारियल के तेल में मिलाकर त्वचा पर मालिश करने से त्वचा के विकार नष्ट हो जाते हैं और त्वचा दोबारा फिर वही रूप ले लेती है। लकवा। कलौंजी का तेल एक चौथाई चम्मच की मात्रा में एक कप दूध के साथ कुछ महीने तक प्रतिदिन पीने और रोगग्रस्त अंगों पर कलौंजी के तेल से मालिश करने से लकवा रोग ठीक हो जाता है। कान की सूजन। कलौंजी का तेल कान में डालने से कान की सूजन दूर होती है, इससे बहरापन में भी लाभ होता है। पेट के कीड़े। 10 ग्राम कलौंजी को पीसकर तीन चम्मच शहद के साथ रात को सोते समय कुछ दिन तक नियमित रूप से सेवन करने से पेट के कीड़े नष्ट हो जाते हैं। मुहासे। सिरके में कलौंजी को पीसकर रात को सोते समय पूरे चेहरे पर लगाएँ और सुबह पानी से चेहरे को साफ करने से मुहासे कुछ दिनों में ठीक हो जाती है। गाठिया। कलौंजी को रीठा के पत्तों के साथ काढ़ा बनाकर पीने से गठिया रोग समाप्त हो जाता है।
गांठ, कलौंजी के तेल को गांठों पर लगाने और एक चम्मच कलौंजी का तेल गर्म दूध में डालकर पीने से गांठ नष्ट हो जाती है। मलेरिया या बुखार, पिसी हुई कलौंजी आधा चम्मच और एक शहद चम्मच मिलाकर चाटने से मलेरिया का बुखार ठीक हो जाता है। कब्ज़, चीनी पाँच ग्राम, सोनमुखी चार ग्राम, एक गिलास हल्का गर्म दूध और आधा चम्मच कलौंजी का तेल, इन सभी को एक साथ मिलाकर रात को सोते समय पीने से कब्ज़ नष्ट होती है। तो दोस्तों।